अस्सलामों अलेकुम दोस्तों वेलकम अगें टू न्यू वीडियो के पी गोर्फार्म पे हम लोग एक नया वीडियो बहुत उंदा बक्रे आराम आरम से दिखाएंगे पूरा वीडियो लास तक देखें आप पहले स्टार्ट करें हम लोग एक बारा बक्रों से और फिर सेकं बहुत ज्यादा हो जाती है मैं हमेशा से बात बोलता हूं कि आप से लेने का लोगों का फाइदा क्या है बिल्कुल आज यहां से बक्रा ले लिए उनको दो तीन टर्म्स मिल रहे दो तो मिली रहे पैसे देने आराम से और वाजिब रेट में बक्रा अपने घर पे आजाता वैसे बक्रे हैं 120 किलो अभी इतना है और बक्रे तक क्या इनका अंदाजा आपको लगता है अभी इंशालला एक सो पैंतीस चालिस तक इंशालला यह वाले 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 चलेगा एक एक करके दिखा देते हैं यह थोड़ा इजी करते लोगों को खरीदने के लिए बिल यह देखिए एक एक बक्रा आपको दिखाएंगे और छोड़ते जाएंगे अंदर पहला बक्रा ठीक है इसके थोड़ा सा डिटेल्स भी देते हैं इसका आसिम भाइट है 43 के करीब हाइट है और 118 119 किलो के करीब आज यह बक्राइब किसी को वेड़ से तो भी मिल जाएग तो यह पहला बक्रा हो गया दूसरा देखो अनि आज यह वक्रा है आसिम भाइब यह भी 41 के आसपास के है 105 106 किलो एकसपेक्टेट वेर आम मालो बक्राइट तक का 125 कि आराम से 125 प्लस चलिए यह दो को तम नटिया में एक दम शोट हैटेट में अज मेरा लास्ट टाइम मै एक वीडियो बनाता कर लोगों को याद रहेगा यह वैसा ही हो जाएगा पूरा गोल बोर्ट हो जाएगा इसका वजन क्या आएगा इसका अभी हाल फिलाल होगा 95-100 किलो होगा बहुत उंदा चीज है पैर का मोटा है शौट हाइट का बक्रा है जल से जल बुक्रा मिलेगा इसका नहीं बाद में बिल्गुल यह वाला देखवा यह आसिम भाई है 120 किलो का बक्रा इसकी हाइगी इसकी हाइट है 41-42 हाइट है बगल बगल भी माशालला बक्रे निकाल बना लियारी कर रहा है चलेगा यह बहुत उंदा मेरा फेवरेट कलर है बक्रेगा वह बोल्डन यह 110 किलो का बक्रा है और 41 हाइट का बक्रा है यह अभी दम तैयारी पे बिल्कुल बिल्कुल अभी यह वेड भी अच्छा ले रहा है बहुत उंदा चीज़ा जान दोसको यह देखिया अब यह आसिम भाई भी है दूबला पदला लेकिन यह के टाइम के बक्रा देखने ल बक्रा तैयार अभी है नहीं स्ट्रक्चर पूरा बड़ा माशालला लेकिन अभी हाइट लेगा और वजन भी लेगा यानि भाई लाए तो पूरा जहाज बोल सकता इसको रॉल इंफील्ड की जो बुलेट होती है कितनी बड़ी लेंद है लेंद माशाललला बहुत अच्छ सब्सक्राइब हो गए तो यह बारा को जान दो और नेक्स्ट लॉट लाते है अभी हम लोगा यह दूसरा लॉट आ चुका आपके सामने माशालला अब यह तो अभी पूरे-पूरे वेट पे हैं यह सब बेचने है कि कुछ यह सारे बेचने के बखरे बनलब जो देड़ सो क्याइब इसमें निकलेगा ना इसके आए जा रहे वान फिफ्टी वन सिक्टी केजी का बखर इनमें से निकलेगा इन्शालला आप फिटिंग के बखरें बोल आपने जो हाइट बताए कित्ती हाइट होगी इसके यह 44 हाइट पे बखरा अंबिलीवेबल यह देखो साइस हमारे फॉरन के दोस्त आज भी याद करते हैं कभी बात होती है तो उससे केपी गुर्फ हम गई के नहीं है माशालला सब लेंद और हाइट वाले बखरें सारे यह बखरे कोई देख लेगा तो फिर वो तो कुछ बुलने का भी नहीं रहेगा और अभी तो इनके तैयारी प क्या कॉलिटी यह देखा आप देखो एक चीज बहुत स्पेशेल बाहर आ रही देखा अचिंब है इदर ला उसमान इदर ला इदर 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 चावेट पे भाई यह करीबन 110 के बाहर है बखरा चोड़ दे विटा 110 के बाहर है बोर बखरा यह आपके घर पे पैदा हुआ यह घर पे पैदा होता हूँ और अलम्दुल्ली लास्ट सेटेडी कोई सोल आउट हो गया कितना बड़ा बखरा हो माशाहालला है फुल बाला जी पैच जबर्दस बखरा है कुछ बखरे दिखाते हम लोग इसमें से शुरुआते एक बर वेट से करते दो बखरे दिखा के ह लोग अंदाजाई ले लेता हो से मुसिम भाई से समझने के लिए लिए वन ट्वेंटी किलो इंशालला है और इसकी हाइट किती होगी इसकी हाइट है फॉर्टी के करीब और एक सो बीस किलो वजन आज तेरा या चौदा जनवरी है ट्वेंटी बखरा अगर आज कोई खरी कि देखो भाराई पर ऐसा बकरा यह रेट में नहीं मिले जान दो इसका वेट दिखा देखा लेटा लो कि आप आप खुछ शॉक हैं कि मतलब आपको सही में अंदाजा नहीं था वह अंदाजा नहीं था वह बहुत बड़ी बात है जो आज देखें ना लोगों ने आप एक 135 kg बकरे इसको 6 महीने बात है कलर कॉंबिनेशन स्टाइल और सबसे बड़ी बाद इस वेट पे बगरा एक्टिव खड़ा है कैसा पैर देखो ना पैर की मजबूती देखो अब यह बगरा देर्सों किल्यों पर नहीं जाना तो भागेगा अपना थोड़े बिटा अपना आप देख लो अगर बिखेगा यही रहा तो अम इसको फिर दिखाएंगे इन्शा आला इसकी लेंड देखें आप लो कुछ सप्प्लिमेंट है क्या इसे किसे बन ले यह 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 महबद भी है भाई लोग की महनद भी है माशा आल्ला क्या अंदाजा लगता आपको इसका व इसका भी 120 बीजी बोलते है गर्दन कमान यह उससे भी जादा हो सकता है है उससे जादा है लगबख 1356 है 136 है वो बखरेया कितना है था 134 के गरी था आसपास ही बे दोनों अन बिलीवेबल अभी ऐसे बखरेया इसमें बहुत सारे ऐसे अल्हंद ला यह बेचना है ना बहुत उमीद रखेंगे बखरे से इंशालला यह दो बखरे देखे हमने ना यह दोनों यह रहे अधा बोर का वजन दिखा देगा बोर का बोर्ट तो सोल्डा सोल्डा आउट हुआ है लेकिन एक पर आपको वेट दिखा देते हम लो है है हाला के हाथ में भी नहीं आता हो यह बेचे तो वजन करके बेचे होंगे आपने यह एसी दिया था भी मेरे वजन नहीं किया था क्या लग रहा अंदाज आपको यह सो पंद्रा किलो होना ची आरा हम से आप मुस्कुरा रहे शायद ज्यादा है इसको बोलते है देखा बनावट 120 किलो बोर बकरा हां खसी बोर फुली एक्टिव बकरा यह को बखरा देखा यह भी आसिम भाई है 44 के करीब है बखरा अगें यह भी होगा 125 किलो अरा यह उपर ही यह यह लो इसको भी लो कि अग्याद कर दो एक्सोचपविस से एक्सोचपविस किलो मान लो इसका हां वन टूसिक्स बखरा बहुत थिल्ड़ा है वन टूसेवन तक भी जा रहा है पाव वन टूसिक्स मान लो आंद रहा तो पूरी पूरी ऐसी उमीद है कि बखरे जाएंगे देख सो किलो तक और जब इतने बखरेंगे तो मज़ा है लगा है और इसमें आसिम बाई काफी सारे बखरें अभी जैसे यह वाले बखरें जो है गुजरी पेच में जी एजमेरे पेच में यह इसे बखरें भी तो इनसे तो बहुत उमीद है इंशालला यह बखरों से और यह सारे अवेलेबल पर सेल किसी को भी बड़े बखरों का शॉक है ना उनके लिए बेस चांस है अच्छे बखरें और पेमेंट पार्ट में भी है बिल्कुल इतने बड़े बखरें आप लेने जाओं के कुर्बानी के टाइम पर काफी महें मिलते हैं वह सीधर 2.5 लाग रुपे वैसी बात हो लेकिन अलमदुल्ला भी सारे अपने वह पेमेंट सिस्टम में मिल सकते बखरें और ऐसा भी नहीं बहुत सही रेट में दिये भी हमारे दोस्तों को बिल्कुल इसके में मालूम है मतलब जैसे अपी फैसल भाई लोग लिए आप से में मालूम है क्या रेट में उनको भी है तो अगर काम हो सकता है हर साइस में दे सकते माशालला चली और बखरें दिखाओ भाई इसमें छोड़ा ताकि लोगों को स्क्रीन्शॉट लेने में असानी हो जाएगी अब इसकी हाइट देखो 44 की हाइट है हाई यह बखरें कहां तक आ रहा है आप देखो यह बखर अर यह बखरें वाई का छुपाता है और सबकी शाइनिंग देखो और नहीं बाल आएंगे इंशालला और मजाएगी वह इस सब 120 115 130 को जो भाई ने बक्रा पकड़े वजन किया दा नहीं यह नहीं किया दा एक बखरा कर लेते हैं लग होएगा 120 होएगा यह 120 के करीव होगा पूरा सेम एक रुपे का फरक नहीं है लेकिन ऐसा होता कैसा है क्योंकि अब यह बक्रा भी देखा जाया रहा है तो मतलब क्या वेट गे नहीं कर रहे हैं बखरे अलहम्दिल्ल्ला बवाद अच्छी केजी पर बख रहा है आज माशालला देखो नहीं पैर पाई देखो क्या उमीद है आपको इससे यह भी आसिम बाई 145 इद पर इंशालला आज है 120 पर आज है 115-20 के वीच में है वक्राव आप दिखाओ अब जैसे भाई लोग फिडिंग कराते तो एक आइडिया भी रहता होगा जैसा खाते बिल्कुल बिल्कुल एक अंदाजा मिलता है हम लोग जब फिडिंग होती है ना सिम्भाई हर वीकली वीकली शॉट लीस करते कि जो बखरा डायट में कमजोर होता है उस पर अलग से मै बराब बर 120 किलो जैसा आपने बोले इसकी फ्रेम भी माशालला बड़ी है तो और भी इंशालला बहुत अच्छी उमीद है इस बकरे से क्योंकि जैसे सर्दी की डायट है इसे गर्मी की डायट अलग रहती है वह बहुत हैवी रहती है यह एक सोज़त गुजरी जैसा बकरा जैसे जैसे आपन जर मादनी पोर सब्सक्राइब करेंगे कि अपने देखना है इसका गेन देखना में इसको लो ऐमत भाई तो इसका गेन देख लेते एक बाई एक तो पांट किलोगा मेरे साब से कर दो एक सो चार तो जाई रहे ना चल खोल दो बहुत अच्छा गेनिंग कर दिया बाज इसने लिए तो जब 75-80 किलो पे दॉड़ा नंबा था तो दूबला दूबला था यह आप दूबला बकर दूबला थाई आप का से लाश हो है का से लाश हो है पिशाप कर लेए बहुत उंदा बकरा लम्दोलिल्ला फ्रेम वगेरा सीना देखो आप पैर वेर भी बहुत मजबूत है इसके बहुत बड़ा बकरा है हैंडल नहीं हो रहा हुआ और शायद अंदर आप ही नहीं रखता बड़ा बकरा है वजन हरकुछ नहीं होता है लोस तो इसकी फ्रेम देखो बकरा भूमने का नाम नहीं ले पाया पहली बार देख रहा हुआ है तो समाल लोस को एक सो तेईस-च्वावीस किलो है लेकिन बकरे का फ्रेम भूमनी पा रहा है बकरा पीछे से उतारना पड़े जा आप प्रिफर कर बहुत मलद है वेट चलो एक सो तीज पैतिस भी रहे जागा लेकिन बल्क बहुत हो जाएगा बहुत बहुत माशालों जैसे के लास्ट वीडियो में वह बोर फिटिंग में बकरा दिखायते है वह बारा बकरों में था हो यह भी वैसे ही बनेगा ठीक है 44 के करीब हाईट है बहुत बढ़ी साइज में बकरा बहुत है वालों के काम का बकराई है बहुत आपकी बहुत ट्रांस्परिंसी बताओं कि आप तु चाह रहों कि हर बगरां वेट करके बता दें बिलकुल मैंने बड़ी बड़ी जगाव पी देखा हूं बोलेंगे बहु क्यों आपको भरोसा आपके बक्रों पर इसके लिए वेट करके दिखा रहें और जिसको खरीदना ट्रांसपरेंस यह बहुत ज्यादा जिसको लेना हो लो नहीं तो भी बक्रे बनते रहेंगे इंशालों यह देखो आप बगल वगरा भी छोड़ दिया है और इसकी भी हाइड भी बक्रा भी आपके बीच्छा रहा है विए यह भी बड़े बक्रों की श्रेहने में रखा हो है माशाल्ला आज आगा 95 किलो यह 100 होगा अले बटा कांटे बिले तो ले लो एक वाला ले लो 100 होना ची मेरे साथ चलो भाइने बोले 100 देख लेते हैं बक्रा चलने में अच्छा है माशालला यह अच्छी बाल है एक सो आठ किलो आ रहे है बराबर बराबर चले ले एक आदमी आया कर आगे बिटा बक्रा भी जिद्धी है मुसिम मैं बुले तुम जिद्धी तो मैं भी जिद्धी एक सो आठ एक सो नौ किलो गुलावी बक्रा पुरा वाइड आइस वाँ देखते हैं ना कहां तक इसकी इंशालला यह निंग जाई अगर यहां पर आकर सारे बगरे बाहर निकल के देखेंगा कोई भी बहुत ज्यादा क्लियर आइडिया अगर नहीं आ सकते आपका बहुत बिजी शेडियूल है तो आपको वीडियो अगरा मिल जाएगी यह भी देखो इसकी भी लेंद्ट वगरा देखवा सी हाइट हाँ चैरा भी राउंड एक दम बहुत बहुत बनेगा इंशालला इस चले हो यह दिखा है हमने हम लोग चार है कि इसका वेट हम अपनी परसनल उससे के भाई यह बखरा कैसा बन रहा है वह देखने के इसाप से कार है आप लोग देख सकते हैं इसका बहुत अच्छे से वे जोटीन बैं एक सो चार और एक 10 दिन पहले नाइनटी ने नाइन किलो को पा और बोलाने एक तो प्राइख से का वा